दोस्तों, अगर आप भी Virat Kohli को एक बेहतरीन बल्लेबाज मानते हो तो आप अभी इस वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा। जी हाँ दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि भारत और वेस्टइंडीज के बीच तीसरे T20 मैच से बाहर हुए Virat Kohli पर Rohit Sharma का क्या बड़ा बयान सामने आया है और क्या उन्होंने बड़ी वजह बताई है, वो तो आपको बताएंगे ही, लेकिन आप भी हमें बताइए क्या Virat Kohli के बाहर होने से भारत को कोई असर पड़ेगा या फिर नहीं। चलिए तो अब आपका ज्यादा समय ना लेते हुए बात करते हैं इस खबर के बारे में। जी हाँ दोस्तों, जैसे कि आप सभी जानते हैं कि भारत और वेस्टइंडीज के बीच में तीन मैचों की T20 श्रृंखला जारी है और इस तीन मैचों की T20 श्रृंखला में भारतीय टीम ने पहले ही इस श्रृंखला को अपने नाम कर लिया है। लेकिन हम आपको बता दें कि अगर भारतीय टीम वेस्टइंडीज के खिलाफ T20 सीरीज जीतने में कामयाब हो पाई है तो वो बस मात्र Virat Kohli की वजह से, क्योंकि दूसरे T20 मैच में Virat Kohli ही वो बल्लेबाज थे जिन्होंने उस वक्त भारतीय पारी को संभाला जब पूरी भारतीय टीम एक के बाद एक अपने विकेट गंवाते चली जा रही थी। दरअसल दोस्तों, उस मुकाबले में Virat Kohli ने बावन रनों की बेहतरीन पारी खेली और उनकी पारी के बाद ऐसा लग रहा था कि अब यहाँ से Virat Kohli एक बार फिर से फॉर्म हासिल करते हुए हम सभी को दिखाई देंगे। लेकिन दोस्तों, किसी को क्या ही पता था कि आगे अब Virat Kohli की बल्लेबाजी हम सभी को वेस्टइंडीज की सीरीज पर दिखाई ही नहीं देने वाली है। दरअसल भारत और वेस्टइंडीज के बीच तीसरा T20 मुकाबला आज यानी कि बीस फरवरी को खेला जाएगा और ऐसे में भारतीय टीम से दो बड़े नाम बाहर हो चुके हैं और ये नाम कोई और नहीं बल्कि खुद एक तो Virat Kohli का है और एक है rishabh pant. और बीसीसीआई ने इन दोनों ही खिलाड़ियों को बाहर कर कर हर किसी को अचानक से चौंका दिया। तो वहीं हम आपको बता दें कि Virat Kohli को ना सिर्फ वेस्टइंडीज के खिलाफ तीसरे T20 बल्कि श्रीलंका के खिलाफ होने वाली सीरीज से भी बाहर कर दिया गया है और वो अब सीधा हम सभी को अपना सौवां टेस्ट मुकाबला श्रीलंका के खिलाफ खेलते हुए दिखाई देंगे। हालांकि दोस्तों, अब अटकलें काफी बढ़ती चली जा रही थी कि आखिरकार Virat Kohli को टीम से बाहर क्यों किया गया है, जबकि पिछले मैच में उन्होंने दमदार प्रदर्शन कर कर टीम इंडिया को जीत की दहलीज तक पहुंचाया था। तो वहीं दोस्तों, हम आपको बता दें कि Virat Kohli को बाहर करने का बीसीसीआई ने तो कोई जवाब अपनी तरफ से पेश नहीं किया, लेकिन यहाँ पर Rohit Sharma प्रेस कॉन्फ्रेंस में तीसरे T20 मुकाबले के शुरू होने से पहले सामने आए और उन्होंने वजह बताई कि आखिरकार Kohli को क्यों बाहर किया गया। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर Rohit Sharma कहते हैं कि टीम बहुत बेहतरीन प्रदर्शन कर रही है। दूसरे T20 मैच में rishabh pant और Virat Kohli ने अच्छा प्रदर्शन किया, लेकिन दोनों ही खिलाड़ियों को बीसीसीआई ने तीसरे T20 मैच से आराम देने का फैसला किया। हालांकि दोनों ही खिलाड़ी पिछले काफी लंबे समय से मैदान पर अपना सौ प्रतिशत दे रहे थे और ऐसे में खिलाड़ियों को कुछ रेस्ट की जरूरत होती है और बीसीसीआई के इस फैसले का हम सभी सम्मान करते हैं। हम जानते हैं कि Virat Kohli और rishabh pant दोनों के ही एक साथ बाहर होने से टीम पर जरूर असर पड़ेगा और शायद हम तीसरा T20 मुकाबला हार भी जाएं, लेकिन हमें खुशी है कि हमारे खिलाड़ियों की फिक्र बीसीसीआई करता है। जब हम सीरीज जीत चुके हैं तो हम नए युवा खिलाड़ियों को मौका देने की कोशिश करेंगे और उसमें कोई गलत बात नहीं है। Virat Kohli एक बेहतरीन बल्लेबाज हैं, उन्होंने हमेशा ही भारत को आगे ले जाने का खाया और Virat Kohli के बाहर होने से जरूर टीम पर असर होगा, लेकिन हम बस यही चाहते हैं कि हमारा एक एक खिलाड़ी टीम की तरफ से अपना योगदान दे और हम T20 वर्ल्ड कप से पहले अपने खिलाड़ियों को परख सकें और जान सकें। तो ऐसे में दोस्तों यहाँ पर Rohit Sharma ने काफी बड़ा बयान Virat Kohli के ऊपर दिया और दिल्ली जीत लिया। बाकी अब आपकी क्या राय है Rohit Sharma के इस बयान के बारे में? आप अपने कीमती राय और विचार हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा।
हमें उम्मीद है कि आपको दिखाई गई जानकारी पसंद आई होगी। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना, साथ में चैनल को सब्सक्राइब करना, जिससे कि जो आगे की अपडेट होंगी वो आप सभी को सबसे पहले चैनल पर देखने के लिए मिलती रहे। तो मिलेंगे अगली एक और ऐसी जानकारी में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।